खुशी कौन नहीं चाहता, लेकिन किस कीमत पर? धूम्रपान महंगा पड़ता है। धूम्रपान आपके लिए हानिकारक है और आपके चाहने वालों के लिए भी। धूम्रपान पड़ेगा महंगा।
हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel cloud review में। और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू, जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों, मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं। एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों, आपको बता दूं कि यह सन 2013 की आ, सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है। एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई।
दोस्तों, यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं।
एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूँ यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूँ कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों, आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है। एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों, यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में, दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने, उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा भाग मिल्खा भाग, और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा, एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज, एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों, मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में, और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों, मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं। एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों, आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ, यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब, दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो, जो दगंग, जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे।
पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है।
कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहाँ उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है bhaag milkha bhaag. दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में।
भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है। एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में, दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने, उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा भाग मिल्खा भाग, और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा, एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज, एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में, और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं। एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे।
पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है।
कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहाँ उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है bhaag milkha bhaag. दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में।
भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में, दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने, उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की आ, सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ, यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब, दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो, जो दगंग, जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में, दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल, निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे।
पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की आ, सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पीएस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पीएस भारती के थ्रू एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है।
कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहाँ उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है bhaag milkha bhaag. दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में।
भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक।
रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में, दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने, उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की आ, सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेयी दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम 18 मोशन पिक्चर्स के थ्रू एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे।
पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है।
कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहाँ उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है bhaag milkha bhaag. दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में।
भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की आ, सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है। एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में, दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने, उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम 18 मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम 186 मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे।
पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पीएस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पीएस भारती के थ्रू एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है।
कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहाँ उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है bhaag milkha bhaag. दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में।
भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की आ, सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है। एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में, दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने, उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा भाग मिल्खा भाग, और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा, एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज, एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में, और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं। एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम 18 मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे।
पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पीएस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पीएस भारती के थ्रू एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है।
कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहाँ उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है bhaag milkha bhaag. दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में।
भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की आ, सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है। एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में, दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने, उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा भाग मिल्खा भाग, और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा, एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज, एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों, मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में, और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू, जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों, मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं। एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों, आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे।
पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की आ, सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पीएस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पीएस भारती के थ्रू एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है।
कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहाँ उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है bhaag milkha bhaag. दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में।
भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की आ, सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है। एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में, दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने, उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा भाग मिल्खा भाग, और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा, एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज, एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों, मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में, और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू, जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों, मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं। एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों, आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पीएस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पीएस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू।
एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम 18 मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों, यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ, यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब, दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा।
हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel cloud review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों, मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों, आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है। यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भैल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है। एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों, यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने, मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे। तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Cloud Review में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सन 2013 की एक और हिट मूवी का रिव्यू जिसका नाम है भाग मिल्खा भाग। दोस्तों मूवी का बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपने इस चैनल पर मैं ईयर की टॉप टेन मूवीज़ के बारे में आपको बताता हूं एंड इस चैनल पर मैं कोई भी कंप्लीट मूवी या फिर मूवी की क्लिप अपलोड नहीं कर पाता हूं यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से। बट आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी हुई मूवीज़ का रिव्यू आपको अच्छा लगेगा और अगर आप उन मूवीज़ को देखते हैं तो आप अपने दिन का आनंद ले सकते हैं उन मूवीज़ को देख करके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। भाग मिल्खा भाग सन 2013 की हिंदी भाषा की बायोग्राफिकल स्पोर्ट ड्रामा मूवी है जिसे डायरेक्ट किया है राकेश ओम प्रकाश मिश्रा ने। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि यह सन 2013 की सातवें ऐसे नंबर की मूवी है जो टॉप टेन में से अपना स्थान बनाती है, मतलब टॉप टेन में सातवां स्थान ये बनाती है और यह स्थान इसको इसके बॉक्स ऑफिस बिजनेस के आधार पर मिला है।
यानी कि तो सन 2013 की टॉप टेन मूवीज़ में से सातवें नंबर की सबसे ज़्यादा कमाने वाली मूवी है ये। एंड मूवी की कहानी को दिया गया था प्रसून जोशी के थ्रू। एंड मूवी को प्रोड्यूस किया गया था राजीव टंडन, सुधांशु वत्स, राघव भेल एंड मैत्रेय दासगुप्ता और पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर मेन किरदार आपको निभाते हुए नजर आएंगे फरहान अख्तर। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की गई है विनोद प्रधान के थ्रू एंड एडिटिंग की गई है पी एस भारती के थ्रू। एंड मूवी के अंदर म्यूजिक दिया गया है शंकर ईसान लॉय के थ्रू। एंड मूवी की प्रोडक्शन कंपनी थी R O M P pictures. Movie को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था वाईकॉम एटीन मोशन पिक्चर्स के थ्रू। एंड मूवी को रिलीज़ किया गया था सन 2013 में 12 जुलाई को। मूवी का रनिंग टाइम एक सौ छियासी मिनट का है। एंड मूवी को हिंदी भाषा में रिलीज़ किया गया था। मूवी का बजट 410 मिलियन था एंड बॉक्स ऑफिस पर यह मूवी 2.1 बिलियन का बिजनेस हिट कर पाई। दोस्तों यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और साथ ही साथ दर्शकों को यह मूवी बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। एंड बात करूं इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो 10 में से 8.2 अंक मूवी ने प्राप्त किए हैं आईएमडीबी पर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। शॉर्ट में मैं मूवी की स्टोरी आपको बता देता हूं कि मूवी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है। कहानी की शुरुआत रोम से होती है। 1960 में यहाँ यहाँ हुए ओलंपिक में बिजली की रफ्तार से अपनी मंजिल की ओर दौड़ता हुआ मिल्खा सिंह एक पल पीछे मुड़कर क्या देखता है कि तकदीर उससे रूठ जाती है। यहीं से शुरू होता है मिल्खा सिंह की खट्टी मिट्टी यादों का सफ़र, जहां उसने अपनों को खोने का दुख झेला है। भारत पाक के बंटवारे के दौरान दंगाइयों के हाथों उसकी फैमिली का खून हो जाता है और उसने वह अपनी आंखों से देखा हुआ होता है। मिल्खा सिंह पहली बार खुद नहीं भागा, बल्कि उसे उसके अपने ने उस वक्त भागने को कहा जब दब दबंगई सो दंगई मिल्खा ने मिल्खा के अपने खून की होली खेल रहे थे। मतलब जो जो दगंग जो थे दंगई थे वो मिल्खा के जो घर वाले थे उनको मार रहे थे और वो खून की होली उनके साथ खेल रहे थे, तब उसके अपनों ने उसे भागने के लिए कहा था। बंटवारे के इस खूनी दौर से जान बचाकर दिल्ली पहुंचे मिल्खा सिंह को किस्मत ने एक रिफ्यूजी कैंप में अपनी बहन से मिला दिया। दिल्ली में दिल्ली से सटे शाहदरा में अपनी बहन के घर रहते हुए मिल्खा सिंह का दिन लाइन पर रहने वाली नॉर्मल कौर पर आ गया। निर्मल निर्मल सॉरी निर्मल कौर पर आ गया। निर्मल से प्यार हुआ तो उसने अपने उसके कहने पर ईमानदारी की ज़िंदगी जीने और कुछ बनने की चाह से मिल्खा सिंह ने फौज में भर्ती ले ली। फौज में आकर उसे पहली बार एहसास हुआ कि वह एक अच्छा एथलीट बन सकता है। मिल्खा सिंह के इस टैलेंट को पहली बार पहचाना फौज के कोच ने। मिल्खा ने अपने सपनों को साकार करने के लिए काफ़ी पसीना बहाया और ट्रैक पर जख्मी पाँव से दौड़कर भी देश को काफ़ी सारे पदक दिलवाए। इस फिल्म को मिल्खा सिंह को आधार मानते हुए ही आगे बढ़ाया हुआ गया है। एंड दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मूवी के साउंड ट्रैक के बारे में। कुछ सॉन्ग्स भी आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। पहला सॉन्ग इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गुरबाणी, जो कि दिलेर मेहंदी का सॉन्ग है। दूसरा सॉन्ग होगा जिंदा, तीसरा सॉन्ग होगा मेरा यार, चौथा सॉन्ग होगा मस्तों का झुंड, पांचवा सॉन्ग होगा bhaag milkha bhaag और सिक्स सॉन्ग होगा स्लो मोशन अंग्रेजा एंड सेवन सॉन्ग होगा और अंग्रेज एंड एट सॉन्ग आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा bhaag milkha bhaag का रॉक वर्जन। तो दोस्तों, मूवी देखिएगा और मूवी का आनंद लीजिएगा।